एक बार की बात है, जंगल में सादुल नाम का एक शेर रहता था। सादुल जंगल का राजा माना जाता था और वह बहुत सारे शेरों के साथ रहता था। सादुल के पास बहुत अधिक संपत्ति थी जो उसने अपने शेरों के साथ बांट दी थी। एक दिन सादुल की एक शेरिन बच्चों को जन्म दिया। सादुल ने उसे बचाने के लिए अपने शेरों को आदेश दिया। शेरों ने बच्चे को बचा लिया, लेकिन उन्हें शेरिन बच्चे को खाना नहीं मिल रहा था। सादुल को यह सब देखने के बाद दुखी हुआ और उसने शेरों को खाना खिलाने के लिए आदेश दिया। अगले दिन सादुल ने अपने शेरों के साथ जंगल में एक जगह खोजी जहां उन्हें बहुत सारे हिरण मिले। सादुल ने शेरों को खाने के लिए हिरण देने का आदेश दिया और उन्हें बच्चे के लिए खुश किया। उस दिन से शेरों के बीच में एक और जोड़ा हो गया जो अपने बच्चे के साथ खुश रहता था। इस तरह सादुल ने अपने शेरों के लिए एक नई जगह खोजना शुरू कर दिया था। उसने शेरों को सिखाया कि जंगल में सभी जानवरों के लिए स्थान होता है और उन्हें उस स्थान में सम्मान देना चाहिए। शेरों ने उसके बातों पर अमल करते हुए सभी जानवरों के साथ शांतिपूर्ण संबंध बनाए रखा था। सादुल के इस बदलाव को जानकर जंगल के सभी जानवर उसे ज्यादा पसंद करने लगे थे। उन्होंने उसे अपना सरदार माना और उसके आदेशों का पालन करते थे। धीरे धीरे सादुल ने जंगल में एक नई साम्राज्य स्थापित किया, जहां सभी जानवर एक दूसरे के साथ खुशी खुशी रहते थे। उसके शानदार और सफल राज्य को देखते हुए लोगों ने उसे जंगल का राजा कहना शुरू कर दिया था। इस तरह सादुल ने अपनी नेक नियत के कारण जंगल का राजा बना और उसके शेरों को संगठित कर जंगल में सभी जानवरों के लिए स्थान बनाया। वह हमेशा एक आदरणीय शेर बना रहा जो अपने सभी सुख दुख दूसरों के साथ बांटता था। उसका यह उदाहरण हमें याद दिलाता है कि हमें अपने स्थान पर सबका सम्मान करना चाहिए और अपने साथियों का ध्यान रखना चाहिए। जैसा कि सादुल ने अपने शेरों के साथ किया, हमें भी अपने दोस्तों, परिवार और समाज के साथ उतना ही संवेदनशील होना चाहिए। इस कथा के जरिए हमें सीख मिलती है कि हमें हमेशा सबके साथ उत्तरदायी बनना चाहिए और सबका सम्मान करना चाहिए।
जैसे सादुल ने अपने शेरों को समझाया कि सभी जानवरों के लिए जंगल में स्थान होता है, हमें भी अपने समाज में जनवरी से जनवरी के समान अधिकार होते हुए उनका सम्मान करना चाहिए। इस कथा से हमें यह संदेश मिलता है कि हमें हमेशा सबके साथ उत्तरदायी बनना चाहिए और सबका सम्मान करना चाहिए। जैसे सादुल ने अपने शेरों को समझाया कि सभी जानवरों के लिए जंगल में स्थान होता है, हमें भी अपने समाज में जनवरी से जनवरी के समान अधिकार होते हुए उनका सम्मान करना चाहिए। यह एक शिक्षाप्रद कहानी है जो हमें समाज में साथ रहने का महत्वपूर्ण अहमियत बताती है। हमें हमेशा अपने साथियों के साथ सहयोग करना चाहिए और उनका सम्मान करना चाहिए। इस कहानी से हमें यह भी सीख मिलती है कि जब हम दूसरों की मदद करते हैं तो हमें आनंद और संतोष की अनुभूति होती है। हमारी मदद से हम दूसरों के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं। इस कहानी को सुनकर हम समझते हैं कि हमें अपने जीवन में सकारात्मक सोच लानी चाहिए। हमें सभी लोगों का सम्मान करना चाहिए और उन्हें मदद करना चाहिए। जब हम दूसरों के साथ सहयोग करते हैं तो हम अपने जीवन में सुख और समृद्धि का अनुभव करते हैं। इसी तरह की कहानियों को YouTube पर शेयर करना बहुत अच्छा होता है। इससे लोगों को अच्छी सीख मिलती है और उन्हें सकारात्मक सोच की प्रेरणा मिलती है।